नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमान खर्णा मुट्रची क्लीनिक एस्टोग्राम में पर फिर आपका स्वागत है, साथियों आज हम बात करेंगे कंभीर विशय पे, और कंभीर विशय है बाइपोलर डिसाडर, आज हम बताएंगे आपको साथियों बाइपोलर डिसाडर को ठीक करने की तस-काजर भुग्यों पेधिक दवाएपोलर डिसाडर साथियों, जिसको की मीनिक टेप्रेशन भी कहा जाता है, यहां एक पड़ा कंभीर विशय है, इक दम से ब्याती बिल्कुल खुश हो जाता है, यहां जो मूड्स होंते है, यहीं किसी को बैपुलर डिसाडर रहे इपाको एपोलर डिसाडर में शाथियों, सबसे पैसे तो एक खुशी की बात आ सकती है जिसको हाइपोमेनिक कहते हैं या मेनिया कहते है यहाँ होता है बहुत जायफुल हो गया बहुत थ्रेस्टलेस हो गया बहुत खुश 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 हो गय इसमें की मेनिया या हाइपो मेनिया ये दो बाते हैं यहां दोना होती है या फिर डिप्रेशा होता है बाग कर लेते हैं साथियों बाइपुलर डिसॉर्डर के सिंटम्स की बाइपुलर डिसॉर्डर साथियों सिंटम्स के साथ से कई तरह से क्लैसिपाई होता है कई भागों क्लेक्सिफाइब होता है पहले साथ यह समझ दिए पाहिकुलर डिसॉर्डर में दो सिंटम में पहला जो हाइपोमेनिया या मीनिया होता है यहां दोनों दो अलग चीज़े हैं लेकिन यहां जो है वो खुसी का सूचक है जब आम बहुत जादा जॉइफेल हो जाते हैं या त आपके स्थिती बुरी होती है लेकि बहुत बुरी भी होती है लेकिन जब यह खुची की स्थिती आपकी स्ट्रीम में चले जाती है जब आप रियालिटी से दूर हो जाते है तो इसको मेनिया कहते है तो एक हो गया हाइपोमेनिया मेनिया और दूसरा हो गया डिप्रेशन तो अगर आपको हैपो मीनिया और अभाबना आइ तो वह ही उच में का सीप्टम होता है पहला साथियो ळो आता है बाइपूलर डिसारडर भूता है पस्तो सेचिप्रेशन और के एक मेंटैक होता है उचक्राइ या फिल दिप्रेशन से ही अगर यह सच्छी आप में हो तो आप इसको पाइप दिसाडर क्लैसिफाइद कर सकते हैं, फिर साथ ही वाता है बाइपोलर टू डिसाडर है, बाइपोलर टू डिसाडर में आपके एक डिप्रेशिव अटैक पड़ता है, और उसके बाद आपका पढ़ता है वह टेक्नी पढ़ता है वास्ताविक्ता से दूर ले जाए यहां होता है Bipolar 2 disorder एक होता है साथ यह Cyclothemic Bipolar disorder Cyclothemic Bipolar disorder जैसा है कि नामी बता रहा है cycles में पढ़ता है आपको बच्पन से लिए के एक उमर दराज आप हो जाते हैं cycle में पढ़ता रहता है पहले आपको एक hypert Euro mini episode होता है फिर आपको डिप्रसीव एपिसोड रहता है अगर यहां इस पर नहीं हो ता है अगर स्टीव से आपको हो रहा है तो इसको कहते है Cyclothemic इस तरह तमाम साथियों क्लैस्टिकेशन हैं अधुलर डिसॉडर के लेकि दो तीन हमें आपको जो बिच्छेस हैं बहां बताएं ताहि कि आपको चीज का बात का परिशानी का अधादा हो जाएं अपने इसके कारण साती हूं कारण आज तक इसके अन्नों है आज तक इसका का जो परिवारों से अलग्र देती है इसकी उन्योपेटी में बहुत कारगर दबाएं हम आपको पताएंगे बैपोलर डिसॉडर दूर करने की 10 कारगर उन्योपेटी दबाया है पहले साथ यह बता दें यहां दबाय आपकी जानकारी के लिए है क्योंकि बाइपोलर डिसॉडर का जो मेनिक अटैक होता है वह आपको फॉस्पिटिलाइजेशन तक ले जाता है तो आपको डॉक्टर की सलह से रही दबा लेनी है बिना डॉक्टर से प्रिस्टाइब कराएं है कोई दबार नहीं दी चलते पर बताते हैं आपको बाइपोलर डिसॉडर। डूस करने की 10 कारगर होमियोपेधिक कमाड़ करने के एक सुपिटिती साथ य पाइपोलर डिसॉडर में आती है कि मरीज को टाकत को जादा आई है बहुत जादा ताकत वापने में में मैसूस क है तो इसको ठीक करने के नियों पैठी में बहुत कारगर दबा है लीनियम ठीकना लीनियम ठीक थर्टी लोगों निर में तीन पार आप उस इस्थिती में उस मरीश को दे सकते हैं जो कि खुद अपने में ताकत महसूस करने लगा हो उसको पाइपूलर डिसॉडर हो एक जगा बैठ नहीं पाता हो रेक्टना खड़ा नहीं है पाता है तो उस मरीश के लेटर अफ द चॉइस लीनियम ठीक है एक इस्थिती आती की साथ को भाइपूलर डिसारण में कि आप विल्कुल समान है अचानत आप रिदम से आप नराज होगे सामने वाले को उसके स्राप देने अधर उस मरीश को दे सकते हैं जो कि यह बद्दुआ देना श्राप देना बुरा चायना इस तरह का इटिटीट किसी का हो रेक्टर मैजों उस आटिटीट करके आपको सामाने करेंगी एक इस्थिती साथ यो बाइपूलर डिसॉडर में आती है जब आप मित्या तो और जा सब्सक्राइब करनी के उन्यों पैटी में बहुत कारदर दवाए चैनिपिस इंडिका आप गयाने लिए सकते हैं अगर आप बहुत रेचले सो बहुत दूर्जा मैसूस करते हूं और हर समय बात करते हैं चुपना रहते हो उस सितिकी दवा कैंडीश इंडिका एक सितिया आ बोजिल हो जाने, बहुत रूपह जाने किसी से बात करत, पसब कि यहां खतम होंगे और आपके विचार एक लेवल पर आएंगे एक स्थिती साथियों पाइपोलर डिसॉडर में आती कि एक्टम से आपका मूट स्विंग हो और आप दूसरे को खुछ जादा मार्पी प्रो तारू हो जाए अगर वहां स्थिती हो कि आप वाइलेंट नेचर आपका अचानत हो जाए एक दम से और फिर वह चला जाए अचानक आए तूफान की तरह और तूफान की तरह चला जाए तो अगर यह सिती हो साथियों तो तो ठीक करने की उन्हें पर पर कारगर दवा है बरेडुना आप बरेडुना दोसों दो दोगों दिन में तीम बार सिती मिले सकते हैं जब आपके बहुत ज्यादा एकदम से आप अग्रेसिव हो जाते हो एकदम से शाथ हो जाते हो बरेडुना का मरीज का अचानत गुस्दा भी आता है वो पिसी पे थूपने तक लगता है तक गुस्दा आए बिट करने लगता तो अगर यह सिती हो तो आपके मुझ स्विंग को ठीक करके आप उनिफार्ण प्रेट पर लाएगा एक स्थिटी साथी वहां सकती है आपके सामने कि करें आपने अन्देरा छां गया हो मन में अन्देरे का मतलब है सब कुछ बोजिल हो गया तो अगर आपके यह बुझा बुझा सा मन हो विल्कुल सब डाउन लग रहा हो वह उमीद ना हो उस समय भी एक उमीद है आपके सामने वहा है होमियोपैती और उस उमीद को पूरा करन की होमियोपेटिक दवा है नेत्रम सल फ्रेयर कम आप नेत्रम सल 200 पावर में दो दूपूर की पाले ले यहां दवा आपके इस जो बुझे हुए मन को ठीक करें और आपको पिर्तर करें गी एक साथ युस्तिती आती कि आपको बहुत गुस्सा आया हो बाइपूलर डिसाडर म दर्बर दिरुकsst ये वेखने लगें पेटने लगें चिलाने लगें छीकने लगें अगर यहां अग्रिसिवनगने डिय्छ एगर यह सेज हो इसको ठीक करने के हमियोपेटी में बहुत का रग़र दवा है विरेत्रम आयलम और विरेत्रम एलबम ठाटी दो जो दो वह तुखी हो जाते हो साइड ने साथ को घेल लेती हो और आप सुसाइड करना चाहते हो तो अगर यार स्थिती हो तो तो ठीक करने के उनमों पहुत बहुत कार्न दवाय और अम मिटाल कम आप और में 30 पावर में दूदों को दिल में तीक बाल दे सकते हैं यहां दवाय आपको म करने के लिए नदी किरारे पहुंच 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 को खतम करेंगी और आपको ठीक करेंगी एक स्थिती आती ही साथी हो पाइपूलर डिसॉर्डर के महिलाओं में कि महिलाओं का आप्टर प्रिग्निंसी जब उनने पच्छे का डेलेवरी हो गया उसके महिला को इंदम से बहुत गुस्ता आने लगा हो और अगर इसे भागने की बात करती हो तो इसको ठीक करने की हो पहुंच पहुंच का गरता हुआ है हायोसाइमस निकर आप हायोसाइमस दोस्वपावर में दो दोबून दिन में तीन बार उस परच्छे को दे सकते हैं जो की बहुत जादा एक बहुत जादा इस देविल हो गई हो आप टर काईचुरिशन यहां दबा उस महिला को शांत करेगी उसके पारिवाली जिव्मेदारियों को बेतर निवाले में उसकी पदल करेगी एक हिस्सितिती आती है साथियो कि आपके कालोबार में भेलोगा उसके ब दबाद आप परिशान हैं और आपके मुट स्विंग्स होने लगे हैं तो इसको ठीक करने के हुँए पैटी में बहुत कादर दवा है एम्ब्राइश का आप एम्ब्राइश का थाटी पावर में दूदू बूदू देले यहां दबाद आपके मुट को सई करेगी मुट स् अब आपका यह इश है पुराना जो भूई हुई आपकी परसिंदी है उसको बापस लाने में मदद करें एक स्थिति आपिस आतियों कि जब आप कभी अचानक रोते हैं और अचानक हसने लगते हैं आपका मुट स्विंग होता है आप रो रहे हैं आसों से रो रहे हैं आपके आसों को भी रोके कि और आपको बिलकर प्राइए एक साथियों बाइपोलर डिसॉर्डर का कॉस या कारण से स्थिति आती कि जब आप अपने भूत काल को अपने बीते वक्त को याद करने लगें उसके बाद आप बहुत दुखी रहते हो कभी किसी की मृत्तिव हो कभी कोई हासा हो गया उसके पास से आप एक साइलिंट ग्रीप की अवस्ता में रहें हर समय आप एक तुखी महला है तो अगर याज दिती है आप में बाइपोलर डिसॉर्डर में जो की मृट स्विंग के रूप में है तो उसको ठील सरने की हुनों पैची में बहुत आतर दवा है एक निश्या अमार आप एक निश्या थार्टी दोगों दिन में तीन बार ले सकते हैं यहां दवा आपके इस चाहिए को खत्म करेंगी और मोट स्विंग होता है कि इतम से दुखी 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 चल रहा है और इतम से कुछ होगा है तो इसको नार्मल करके आप आप खुछ यादा रखे कि दुखी करेंगी मिशय बहुत अच्छी दबा है आपके तो पर दूर करने कि ऐसाथ की दवाय ओफके थांड्य है और जी अपने निश्या करके ने को दूर जिवन को कखर नेकि वह भूरी दिवन को च्छिं बनाता है याली ए दवाय दिवन को आप symptom case आप से दबा को देख सकते हैं, अपने डॉक्टर से डिसकस कर सकते हैं और उससे प्रिस्काइब कर आके आप कोई दबा को दे सकते हैं कुशिश करेंगे आपको आपके सवाल कर सब्सक्राइब जवाब देपाएं आप आपको देख साथ रहें, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद कुशिश करेंगे आपको देख सकते हैं कुशिश करेंगे आपको देख सकते हैं